हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बहुत ही हेल्पफुल वीडियो में। तो गाइस, आज के इस वीडियो में आप ये जानेंगे कि pregnancy के टाइम पर लड़का और लड़की होने के कौन कौन से सिम्टम होते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं काफ़ी महिलाओं का एक्सपीरियंस भी आप लोगों से शेयर करूंगी ताकि दोस्तों आपके जो डाउट हैं वो क्लियर हो जाएं। मैं इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे लक्षणों के बारे में बताने वाली हूं जो सबसे ज्यादा सही माने जाते हैं। दादी नानी भी इस लक्षण पे बहुत ज्यादा चर्चा करती हैं। तो कौन से हैं वो लक्षण इस वीडियो में आप लोगों से शेयर किए जाएंगे। बस आपको क्या करना है कि वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना है ताकि आपके डाउट क्लियर हो सके और आपको सही जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिल सके। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें दोस्तों। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आपको pregnancy tips से रिलेटेड और भी videos की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। एक बात का दोस्तों आप लोग ध्यान रखें, वीडियो बनाने का मतलब सिर्फ आपके डाउट को क्लियर करना है, आपको सही जानकारी देना है, ठीक है। वीडियो बनाने का मतलब जेंडर सिलेक्शन को बढ़ावा देना बिल्कुल नहीं है। तो इस वीडियो को आप सीरियसली या गलत तरीके से बिल्कुल ना देखें, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। चलिए जानते हैं पहले सिम्टम के बारे में। दोस्तों, माना जाता है कि pregnancy के टाइम पर अगर आपकी कमर में बहुत ज्यादा दर्द रहता है, पूरी pregnancy कमर में दर्द रहता है, सिर में दर्द बना रहता है, तो माना जाता है कि होने वाला जो बेबी होता है वो बॉय होता है। वो Baby Boy होने के टाइम पर सिर में दर्द की समस्या, कमर में दर्द की समस्या ज्यादा देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको ये बात ध्यान रखनी है, अगर आपको पूरी pregnancy सिर में दर्द बहुत ज्यादा बना रहता है या कमर में दर्द की समस्या बहुत ज्यादा होती है तो ये अनहेल्दी pregnancy के अंतर्गत भी आती है। ज्यादा सिर दर्द होने पे, ज्यादा कमर में दर्द होने पे या फिर टांगों में दर्द की समस्या होने पे आपके बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है। तो जब भी ये लक्षण दिखाई देना तो आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण डेंजरस भी हो सकती हैं, ठीक है। तो ऐसा आपको नहीं सोचना है कि अगर आपको सिर दर्द बहुत ज्यादा होता है, कमर में दर्द की समस्या होती है तो लड़का ही होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है। हमेशा इस बात का ध्यान रखना है, ऐसे केसेस में आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए, ठीक है। तो अब जानते हैं दूसरे लक्षण के बारे में। दूसरा लक्षण ये बताया जाता है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा उल्टियाँ होती हैं तो ऐसे में लड़की होती है। अगर उल्टियों की जो समस्या है वो ना के बराबर रहती है। काफ़ी महिलाओं को देखा होगा शुरुआती महीनों में pregnancy के पहली तिमाही में उल्टियों की समस्या बहुत ही कम होती है, तो काफ़ी महिलाओं को बहुत ज़्यादा होती है, मतलब pregnancy के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बहुत ज़्यादा समस्या होने लगती है। काफ़ी महिलाओं को उल्टियों की समस्या बहुत ही ज़्यादा होती है। लेकिन दोस्तों माना यह जाता है उल्टियां कम होंगी तो लड़का होगा, ज्यादा होगी तो लड़की होगी, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ये हर किसी पे एकदम सही हंड्रेड परसेंट नहीं बैठता है। ये चीज आपके हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड होती है, बॉडी के ऊपर डिपेंड होती है, ठीक है। यहाँ पर भी आपको एक बात का ध्यान रखना है, pregnancy के पहली तिमाही में अगर आपको इतनी ज्यादा उल्टियां होती हैं, जैसे कि आप लिक्विड लेती हैं, पानी पीती हैं, जूस पीती हैं, फिर भी आपसे नहीं पचाया जाता, आपको तुरंत वोमिटिंग हो जाती है, तो ये भी लक्षण अनहेल्दी pregnancy के अंतर्गत आता है। ज्यादा उल्टियां होने पर आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है और गर्भ में शिशु का जो विकास है वो रुक सकता है, उसे परेशानी हो सकती है। तो हद से ज्यादा उल्टियां अगर आपको हो शुरुआती महीनों में तो ऐसी स्थिति में भी आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। तो मैं बस यहाँ पर आप लोगों से एक ही बात कहना चाहती हूँ कि लड़का लड़की होने का कोई भी लक्षण हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करता है। मैंने आपकी डाउट को क्लियर किया है, मैंने रीजन भी बताए हैं ताकि दोस्तों आपको पूरी जानकारी, एकदम सही जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिल जाए और आपके डाउट क्लियर हो जाए। ठीक है, वीडियो बनाने का मतलब ही यही रहता है कि आपके डाउट क्लियर हो जाए, आपको कोई गलत फहमी ना रहे। ठीक है, इसीलिए मैं रीजन भी बताती हूँ। तो होप करते हैं, आशा करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। अगर आप हमारी बातों से सहमत हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। बस भगवान से यही प्रे करें, होने वाला जो बच्चा है वो लड़का है या लड़की है वो एकदम सही सलामत इस दुनिया में आए। ठीक है, लड़का हो या लड़की हो है तो आपकी संतान ना, तो दोनों को समान प्यार अधिकार दीजिए और सिर्फ भगवान से प्रे कीजिए होने वाला जो बच्चा है वो एकदम हेल्दी हो। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye, जय हिंद।